और आप सब्सक्राइब एक बार फिर सब्सक्राइब एक चैनल पर फ्रेंज आज की इस वीडियो में आपर हम बात करने वाले हैं सैंसिंग की तरफ से आने वाले एंड्रोइड 13 स्टेबल अपडेट के पारे में वैले यहां पर सैंसिंग ने अल्रेडी एंड्रोइड 13 का जो बीटा अपडेट है इंडिया में काफी सारे स्मार्फोंस के लिए रॉल आट कर दिया है जैसे कि सैंसिंग का गलेक्षी अप्डेट प्रफ अपडेट हैं वो रॉल आट कर दिया बट बात करें हम यहां पर स्टेबल अंड्रोइड 13 की तो यहां पर सैंसिंग का कहना यह है के जो September का last अब जसी की चलेगा 21 to 30 September के बीच में जो S22 series है उसके लिए Android 13 का जो stable update वो rollout किया सकता है और बात कर यहां पर अगर Samsung की तरफ से S21 series की तो next month first 15 days के अंदर यहां पर Samsung जो है Android 13 का जो stable update रोल आउट कर सकता है आइंड वो stable update होगा क्योंकि मैंने आपको पहले भी का है कि अगर आप बीटा में रिजिस्टर करते हैं तो बीटा में आपको पहले तो यूजर इंटरफेस और जो चैंजिस होते हैं वो experience करने को मिल जाते हैं बट इस्टिल वो इतना बहतर नहीं होता है स्कंपेर टू स्टे तो इस मामले में Samsung का जो stable update वो बहतर है तो काफ़े सारे लोगों ना बितलग रिजिटर नहीं कर रहोगा और आइधिंग S22 series के लिए जो Android 13 का beat-up stage वो close भी कर दी गया है registration जो close कर दी गई है लेट सी future में क्या होता है बाकी यही ता अज कि इस वीडियो में ओफ़ले आपको इस वीडियो इंफॉर्मेटिव लगती है तो लाइक कर देना शेक कर देना शेयर पर ने तो बाई सब्सक्राइब कर देना मिल तो आप से किसे इसे अगली इंट्रेसिंग इंट्रेसिंग दो कि आपके इचनए वान ने से लोगती हो तरेसिंग से उँडियो इन मने मैं हो इंट्रेसिंग ठीडिय खाय।